नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल job gyan kendra पर। दोस्तों, आरयू के अंदर जो अंडर ग्रेजुएट कोर्स हैं, जैसे कि आपकी बीएससी और बीकॉम, इन दोनों का रिजल्ट आ चुका है। जैसे कि आपको पता ही होगा, उसके अंदर काफ़ी स्टूडेंट्स की मार्कशीट पे लिखा हुआ है E F F Y S, किसी की पे ई एफ पी टी, किसी पर आर डब्ल्यू। तो बच्चे इसको लेकर डाउट में है कि आखिर ये है क्या। इस वीडियो में हम आपका ये डाउट क्लियर करेंगे कि आखिर ये है क्या, और साथ ही आपको ये भी बताएंगे कि ये आपका BSc part third, BSc part second और बीकॉम पार्ट फर्स्ट का रिजल्ट जो कल जारी हुआ है वो आपको चेक कैसे करना है। तो इस सब के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें, और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन यानी घंटी को ज़रूर दबाएं और ऑल पर टिक करें, जिससे कि आपको आरयू को लेकर छोटी से छोटी अपडेट की खबर मिलती रहे, वो भी सबसे पहले। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जैसे कि आपको पता ही होगा कि राजस्थान विश्वविद्यालय ने बीएससी फाइनल ईयर का रिज़ल्ट 18 जुलाई को आउट कर दिया है, यानी कि रिलीज़ कर दिया है। लेकिन जब स्टूडेंट्स रिजल्ट चेक करते हैं तो वो थोड़ी हैंग करती है, तो रिज़ल्ट आप नहीं देख पा रहे होंगे काफ़ी सारे बच्चे। तो आरयू की ऑफिशियल वेबसाइट है, उसमें आप रिज़ल्ट चेक करते हो तो वो काफ़ी देर में खुल रही है। इसका कारण यही है कि जैसे रिज़ल्ट लॉन्च होता है तो जितने ही बच्चे उस यूनिवर्सिटी के अंदर, उस कोर्स के अंदर एनरोल होते हैं, वो सब के सब एक साथ में रिज़ल्ट चेक करने जाते हैं। तो एक साथ सब बच्चों को चेक करने के कारण जो यूनिवर्सिटी का सर्वर है वो थोड़ा लैग करता है और थोड़ा रिस्पॉन्स लेट देता है। इसके लिए आप क्या कर सकते हैं कि रिज़ल्ट को बार बार चेक करते हैं, वो थोड़ी बहुत देर में खुल ही जाएगा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, 18 तारीख को जो है आपका बीएससी फाइनल ईयर का रिज़ल्ट डिक्लेयर हुआ है, और कल यानी 19 जुलाई को आपका बीएससी पार्ट सेकंड का रिज़ल्ट है वो डिक्लेयर कर दिया गया है। और आपका जो साथ साथ बीकॉम पार्ट फर्स्ट है उसका भी रिज़ल्ट जारी 19 जुलाई को कर दिया गया है, जिसे आप राजस्थान विश्वविद्यालय की ऑफिशियल वेबसाइट result dot uniraj पर जाके चेक कर सकते हैं। और संभावना यह है कि जो आपका फर्स्ट ईयर का बीएससी फर्स्ट ईयर का रिज़ल्ट है जब तक जारी नहीं किया गया है, वो भी आपका इस महीने के अंत तक जारी कर दिया जाएगा। अगर आप देखेंगे कि आपका आरयू के अंदर सबसे पहले रिज़ल्ट आता है बीएससी पार्ट थर्ड का, फिर बीएससी पार्ट सेकंड का, और सबसे लास्ट में आता है बीएससी या मतलब कोई भी ग्रेजुएट कोर्स के पार्ट फर्स्ट का। तो इसका कारण क्या होता है कि आपका जो बीएससी पार्ट थर्ड होता है, अंडर ग्रेजुएट पार्ट थर्ड होता है, उसके अंदर बच्चे थोड़े कम होते हैं और उससे थोड़े से ज़्यादा होते हैं बीएससी पार्ट सेकंड में, और उससे भी ज़्यादा सबसे ज़्यादा होते हैं आपके पार्ट फर्स्ट में। तो इसीलिए आपका जो पार्ट फर्स्ट है वो सबसे लेट में उसका रिजल्ट अनाउंस होता है मोस्टली। तो जैसे कि अब आपका सिर्फ बीएससी फर्स्ट ईयर का रिज़ल्ट बचा है तो वो भी आ ही जाएगा। तो उस रिज़ल्ट के आने के बाद आपके जो बीए के सारे रिज़ल्ट हैं, BA part first, BA part second, BA part third, इन सब के रिज़ल्ट भी आना शुरू हो जाएंगे। आइए अब आपको बता देते हैं कि आपको आपका जो बीएससी पार्ट सेकंड है, बीएससी पार्ट थर्ड है और बीकॉम आपका पार्ट फर्स्ट है, यानी कि बीकॉम पार्ट फर्स्ट, तो आपको उसका रिज़ल्ट चेक कैसे करना है। तो रिज़ल्ट चेक करने के लिए आपको सबसे पहले गूगल पर सर्च करना है rajasthan university. तो rajasthan university सर्च करने के बाद आपको कुछ इस तरीके से टैब दिखाई देगा। इसके अंदर आपको रिज़ल्ट के ऊपर क्लिक करना है, लेकिन जैसे कि थोड़ी वेबसाइट स्लो चल रही है सर्वर पे ज़्यादा लोड के कारण, तो मैंने पहले ही इसको खोल लिया है। तो इस रिज़ल्ट पे क्लिक करने के बाद आपका ये वाला टैब खुल जाएगा। इसके अंदर आप साफ-साफ देख सकते हैं कि 19 तारीख को आपका बीकॉम पार्ट फर्स्ट का रिज़ल्ट आया है और 19 तारीख को ही आपका बीएससी पार्ट सेकंड का रिज़ल्ट आया है और 18 तारीख को आपका बीएससी पार्ट थर्ड का रिज़ल्ट आया है। तो आपको ये चेक करने हैं, तो आप, आपको जो भी चेक करना है तो उस पर आप क्लिक कर दीजिए। मान लीजिए आपको बीएससी पार्ट सेकंड पे क्लिक करना है, आपको रिज़ल्ट देखना है तो उस पर क्लिक कर दीजिए। तो उस पर क्लिक करेंगे तो आप देख रहे हैं कि ये बहुत ज़्यादा स्लो चल रही है सर्वर पे, rajasthan university के सर्वर पे लोड के कारण। तो मैंने इसको पहले ही खोल लिया है। तो इस तरीके से आपका वो खोलने के बाद टैब आ जाएगा, जिसके अंदर आप अपना रोल नंबर और अपने डेट ऑफ बर्थ लिख के फाइंड पर क्लिक करें, जिसके बाद आपका रिज़ल्ट, आपकी मार्कशीट आपके सामने आ जाएगी। अब काफ़ी बच्चों के मन में एक डाउट आता है मार्कशीट देखने के बाद। तो चलिए अब बात कर लेते हैं जो आपकी मार्कशीट्स के अंदर ये काफ़ी सारे वर्ड्स लिखे आ रहे हैं, जैसे कि E F P T, R W, S U double P, R W slash U M या फिर E F F Y S. इन शब्दों का, इन कोड का मतलब आखिर है क्या? सबसे पहले बात करते हैं अपन ई एफ पी टी के बारे में। अगर आपकी मार्कशीट के अंदर ई एफ पी टी लिखा हुआ आ रहा है, इसका मतलब है कि आप सेकेंड ईयर के छात्र हैं और आप E F P T means eligible for part third, आप पार्ट थर्ड के लिए एलिजिबल हो चुके हो, मतलब आपने उसको पास तो कर लिया है, लेकिन कहीं ना कहीं इसके अंदर आपका कोई ना कोई दो पेपर या एक पेपर आपके बैक लग चुके हैं, इसलिए इसके ऊपर ई एफ पी टी लिखा हुआ आ रहा है। वो आपको क्लियर करना पड़ेगा जब आप पार्ट थर्ड के पेपर देंगे उसके साथ साथ। तो ये था आपका ई एफ पी टी। सिमिलरली अगर किसी की मार्कशीट पर लिखा हो ई एफ पी एस, तो उसका मतलब है एलिजिबल फॉर पार्ट सेकंड, यानी कि आप फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हैं और आपके कहीं ना कहीं कोई ना कोई बैक लग चुकी है, तो उसके अंदर लिखा आ रहा है ई एफ पी एस, यानी कि आप पार्ट सेकंड के लिए एलिजिबल तो हैं, लेकिन आपकी जो बैक है एक सब्जेक्ट में या दो सब्जेक्ट में, वो आपको सेकेंड ईयर के एग्ज़ाम के साथ साथ में क्लियर करने होंगे। तो ये था आपका ई एफ पी एस। और चलिए अब बात कर लेते हैं ई एफ एफ वाई एस के बारे में, आखिर ये क्या है। ई एफ एफ वाई एस का मतलब है आपका एलिजिबल फॉर फाइनल ईयर। अगर आपकी मार्कशीट पे E F F Y S लिखा आ रहा है, इसका मतलब आप सेकेंड ईयर के विद्यार्थी हैं, इसका मतलब है एलिजिबल फॉर फाइनल ईयर, यानी कि आप फाइनल ईयर के लिए एलिजिबल तो हो चुके हैं, लेकिन कहीं ना कहीं आपकी आप फर्स्ट ईयर की या सेकेंड ईयर की किसी ना किसी सब्जेक्ट में, एक सब्जेक्ट में, दो सब्जेक्ट में आपकी कोई ना कोई बैक लगी हुई है, तो वो आपको क्लियर करनी होगी आपके फाइनल ईयर के पेपरों के साथ साथ। चलिए अब बात कर लेते हैं आर डब्ल्यू के बारे में। तो यहाँ पे आर डब्ल्यू का मतलब है रिजल्ट वेटेड, यानी कि आपके रिजल्ट को रोक दिया गया है। रिज़ल्ट रोकने का कोई भी कारण हो सकता है। मान लीजिए आपने फॉर्म भरा हो, फॉर्म में कुछ प्रॉब्लम हो, आपके डॉक्यूमेंट हो, आपके डॉक्यूमेंट में कोई इन्फॉर्मेशन मैच ना कर रही हो, या आपकी कोई ना कोई उसमें डॉक्यूमेंट्स में गड़बड़ हो, हो सकता है आपके इनरोलमेंट के अंदर कोई दिक्कत हो, हो सकता है आपने रोल नंबर गलत लिख दिया हो सकता है आपने कुछ ना कुछ एग्ज़ाम देने में प्रॉब्लम हो गई हो, तो कोई भी कारण हो सकता है इसकी, इसीलिए आपका रिजल्ट रोका गया है। तो आर आर डब्ल्यू मतलब रिजल्ट वेटेड, आप यानी कि आपका रिजल्ट रोक दिया गया है। और अब बात कर लेते हैं एस यू डबल पी के बारे में। एस यू डबल पी का मतलब है सप्लीमेंट्री, जिसका मतलब मोस्टली आप सब लोग जानते ही होंगे। इसका मतलब यानी कि आपके एग्ज़ाम में सप्लीमेंट्री आई है, जिसके लिए आपको अलग से एक फॉर्म भरना होगा। वो फॉर्म भरने के बाद आपको फिर से वो एग्ज़ाम देना होगा, जिससे कि आपका वो एग्ज़ाम क्लियर हो जाए तो सब्जेक्ट का जिसमें आपकी सप्लीमेंट्री आई है। चलिए अब बात कर लेते हैं आर डब्ल्यू और यू एम के बारे में। तो यहाँ पे आर डब्ल्यू यू एम का मतलब है कि आपका जो रिजल्ट वेटेड है और अनफेयर मीन्स, यानी कि आपने कुछ ना कुछ चीटिंग करी है कहीं ना कहीं, तो चीटिंग करने के कारण आपका जो रिजल्ट है वो रोक दिया गया है और उसके ऊपर अनफेयर मीन्स लिख दिया गया है। या फिर एग्ज़ाम देते टाइम कुछ ना कुछ ऐसा हुआ है जो वहाँ पे एग्ज़ाम लेने वाले होते हैं, उन्होंने आपके अंदर वो उसके अंदर गोला होता है उसको भर दिया है। गोले का मतलब होता है कि या तो आपने चीटिंग करी है, या फिर आप चीटिंग करते हुए पाए गए हैं, या फिर पकड़े गए हैं, या आपके पास फर्रा वर्रा कुछ भी निकला है, तो वो कुछ भी हो सकता है। तो उसका मतलब होता है अनफेयर मीन्स। इसीलिए आपकी मार्कशीट के अंदर ऐसा कुछ ना कुछ लिखा हुआ आता है। आशा करता हूँ मैंने आपको जो भी ये बताया है ये आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। अगर अब भी आपको आपकी मार्कशीट के अंदर कुछ और लिखा हुआ आ रहा है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। और जो जो बच्चे सेकेंड ईयर के रिजल्ट में, फाइनल ईयर के रिजल्ट में, बीएससी और आपके जो बीकॉम है, जो जो बच्चे पास हुए हैं, किस किस की कितनी परसेंटेज बनी है, वो भी कमेंट करके ज़रूर बताएं। और आपके अगर कोई और समस्या है मार्कशीट के अंदर तो वो भी कमेंट करके ज़रूर बताएं।
तो ये थी आपकी बड़ी और बहुत ही इम्पोर्टेंट अपडेट। ऐसी ही और बहुत सी इम्पोर्टेंट अपडेट और इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं किसी और नई वीडियो में किसी नए टॉपिक और अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, राम राम और आपका दिन शुभ हो।